इस वीडियो की जानकारी इंटरनेट से ली गई है. इस दवा का उप्योग करने से पहले डॉक्टर की सलाह निश्चित रूप से आवश्यक है. इस वीडियो को देखने के बाद यदि आप किसी भी दवा का उप्योग करते हैं तो हम किसी भी दुश प्रभाव के लिए जिम् लें. यदि आप बहतर महसूस करते हैं तब भी पूरी तरह से रिकवरी के लिए इलाज पूरा करें. इस दवा के कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं जैसे मिचली आना, ओल्टी, पेट दर्ड, भूक में कमी, चक्कर आना और सिर दर्ड. ऐसे किसी भी साइड इफेक्ट चकते, खुजली, सूजन, सांसफूर ना, आदी का अनुभव होता है, तो आपको तुरंद चिकित से किये मदद लेनी चाहिए. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको अपने लिव या किद्नी में कोई समस्या है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. साथ ह अगर आप किसी स्वास्थ स्थिती के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं. गर्भवती या स्थनपान कराने वाली महिलाओं को डॉक्टरों से भी सलाह लेनी चाहिए. शराब पीने से बचें क्योंकि इस दवा से अत्यदिक चक्कर आ सकते हैं. आ और नोफ डेबलेट के फाइदे, बैक्टीरियल और परजीवी इंफेक्षन का इलाज. أर्नोफ डेबलेट एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल बैक्टीरिया और पैरासाइट से होने वाले संक्रमन का इलाज करने के लिए किया जा सकता है. यह संक्रमन फैलाने वाले बैक्टीरिया और परजीवियों को मार कर और उन्हें बढ़ने से रोग कर काम करता है। यह दवा आम तोर पर आपको जल्द ही बहतर महसूस कराती है। हालां कि आपको बहतर महसूस होने के बाद भी सुझाई गई अब दी तक इसे लेना जारी रखना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि सभी बैक्टीरिया और पर जीवी मारे जा चुके हैं और इनमें प्रतिरोध बिक्सित नहीं हुआ है। और नोफ टेबलेट के साइड इफेक्ट इस दवा से होने वाले अधिकांच साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की जरूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षन बिगरने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। डिंत कने ही एक टॉक्टर साइड बने तोॉक्त